गंगा एक शांत और अच्छा इंसान है, हर काम सोच समझकर करता है। कुछ दिनों पहले उसी गांव के बाहर पुल के पास एक हाथी का छोटा सा बच्चा मिला था। गंगा उस छोटे से हाथी के बच्चे को अपने साथ घर लेकर जाता है, लेकिन रास्ते में उसे देखकर ये हाथी का बच्चा हमें क्यों नहीं मिला सोचकर जलने वाले लोग गंगा से ऐसी बातें करते हैं।
इस हाथी के बच्चे को मैंने सुबह ही देख लिया था। ये वक्त के साथ सर दर्द बनेगा कहकर वहीं पर छोड़ दिया था इसे।
गंगाबाई को रास्ते चलती हर मुसीबत को गले लगाने का शौक है। जब वो हाथी बड़ा होकर सिर्फ तोड़-फोड़ करेगा तब समझ में आएगा उन्हें हमारी बात।
ऐसे कहते हुए विजय और अजय वहां से चले जाते हैं। गंगा उनकी बातों पर ध्यान दिए बिना उस हाथी के बच्चे को घर लेकर जाता है और उसका एक नाम रखता है।
आज से तुम्हारा नाम भीम है। जब भी मैं भीम कहकर पुकारूंगा मेरे पास आ जाना या फिर मुझे आवाज लगा देना।
ऐसे गंगा उस हाथी को एक नाम देता है और उसे हर रोज खाने के लिए अपने खेत में से कुछ केले लेकर आकर रखता है और उसे नहलाने के लिए पुल के नदी में लेकर जाता है। गंगा हर रोज भीम को उस पुल के पास लेकर आता है और उस पुल पर से ढेर सारे गाड़ियां भी घूमते हैं, लेकिन सब अपने अपने काम पर ही ध्यान देते हैं। लेकिन भीम वो नदी के पानी में से उस पुल में पड़ती धारों को देखता है और गंगा को बताने की कोशिश करता है।
क्या हो गया है भीम तुझे? जैसे जैसे बड़े हो रहे हो वैसे ही तेरा शोर भी बढ़ता जा रहा है। अब चुप हो जा, वरना तुम्हें यहीं पर छोड़कर जाऊंगा।
ऐसे कहते ही भीम चुप हो जाता है और उसके बाद फिर कभी नहीं पुकारता है। ऐसे दिन गुजारते जाते हैं और भीम बड़ा हो जाता है।
अजय, तू अपनी ट्रैक्टर में इतना लोड क्यों भर रहा है? लगता है उस पुल में पहले जितनी पकड़ नहीं है।
ये बात तो मुझे भी पता है विजय, लेकिन जब पुराना पुल टूटेगा तभी तो नया पुल बनेगा।
अच्छा, ऐसी बात है, फिर तो सही है। पता नहीं हम मूर्ख ना होते तो इस गांव का क्या होता।
ऐसे कहते हुए हंसते हुए अजय और विजय अपने अपने रास्ते पर चले जाते हैं और भीम को इस बात का पता चल गया था, इसलिए वो हर रोज पुल के नीचे जाकर उस पुल संभाल रहा था। गंगा इस बात से अनजान था, इसलिए भीम से गुस्सा हो रहा था।
अजय और विजय ने मुझे पहले ही कहा था, मैंने ही उनकी बात पर ध्यान नहीं दिया है। जब से भीम बड़ा हुआ है, अपनी मर्जी से कहीं पर भी चला जाता है। आज उसका हिसाब करना ही होगा।
ऐसे कहते हुए गंगा अपने हाथी को ढूंढते हुए जाता है। काफी देर तक गांव में ढूंढकर पुल के पास जाने पर तब उसे भीम पुल के नीचे खड़ा होकर टूटते हुए पुल को संभालने की कोशिश कर रहा था। तभी सड़क से उस पार से भारी सामान लेकर आता हुआ अजय नजर आता है। गंगा उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन अजय पुल पर चढ़ जाता है।
अरे तूने क्या कर दिया अजय? जल्दी से, लेकिन धीरे धीरे अपने ट्रैक्टर को हटा दे पुल पार से। ये सारा पुल बीम के ऊपर टिका हुआ है, वो हट गया तो सब टूट जाएगा।
अजय वो देखने के बाद अपनी ट्रैक्टर छोड़कर वहां से भाग जाता है। उसके बाद गंगा ही धीरे से ट्रैक्टर को हटाकर सड़क को बंद करके भीम को वहां से निकलता है। भीम को वहां से निकालते ही सारा पुल नीचे गिर जाता है। तब गंगा को समझ में आता है कि भीम हर रोज सुबह से शाम तक कहाँ पर जा रहा था।
मुझे माफ कर दे मेरे दोस्त, मैं सोच रहा था कि उस दिन तुम्हें पुल से उठाकर गलती की थी, लेकिन मैं गलत था।
ऐसे कहते हुए गंगा भीम से माफी मांगता है और जब ये बात गांव वालों को पता चलती है, सब भीम की खूब तारीफ करते हैं और सब गंगा की तरह ही उसे प्यार देते हैं।
नागपुर गांव में सिर्फ एक दो चीजें ही मशहूर है। उनमें से एक गोविंद का हाथ की बनी हुई मिठाइयाँ। सारे नागपुर में कोई भी दावत हो, मिठाइयाँ गोविंद की दुकान से ही जाती है।
गोविंद भाई, सारी मिठाइयाँ मिलाकर 1 किलो दे दो और जलेबी अलग से आधा किलो दे दो। आप तो जानते ही हो, हमें मौके की तलाश रहती है आपकी मिठाई खाने के लिए, इसीलिए मौका मिलने से हर हर तरह की मिठाइयाँ खा लेते हैं। जब तक आप लोग खुशी से खाते रहोगे तब तक इन मिठाइयों में स्वाद कम नहीं होगा।
ऐसे गोविंद का व्यापार बहुत अच्छे से चलता था। उसे किसी चीज की कोई कमी नहीं थी। छोटा सा घर, समझदार पत्नी और अच्छा व्यापार, सब कुछ तो ठीक था। लेकिन उसे चिंता थी तो सिर्फ उसके बेटे कबीर की। कबीर अपने पिता की एक भी बात नहीं सुनता है। हमेशा दोस्तों के साथ वक्त बर्बाद करता है। कुछ कहने पर पलटकर जवाब देता है। ऐसे बच्चे हो तो कौन से माँ बाप खुश होते हैं भला। कबीर बेटा, ऐसे मुंह मत बनाओ। आज शाम को घर जल्दी आना, पिताजी को तुमसे बात करनी है। आने में देर करके फिर से उन्हें गुस्सा मत दिलाना।
जल्दी आऊं या देर से, उन्हें तो सिर्फ मुझे बातें सुनने का मौका चाहिए।
ऐसे कहते हुए कबीर अपने दोस्तों के साथ चला जाता है और हमेशा की तरह रात को देर करके आता है। ललिता ये सोचकर चिंता कर रही थी कि दोनों बाप बेटे आज झगड़ा करते हुए हद ना पार कर दे, लेकिन गोविंद अच्छे से ही शुरुआत करता है।
देखो बेटा, अब तुम बड़े हो गए हो, तुम्हारी उम्र दोस्तों के साथ घूमकर मौज मस्ती करने की नहीं है। तुम्हें अब जिम्मेदार बनना होगा। जब मैं तुमसे छोटा था तब मैं खुद मिठाई का व्यापार शुरू किया था। आज मैं एक कामयाबी इंसान हूँ। बस करो पिताजी, आपके जमाने में सब कुछ आसान होता था। इस जमाने में ऐसे शुरुआत करके कामयाबी होकर दिखाओ और मुझे आपका ये व्यापार दे दो। देखो मैं इसे कहाँ लेकर जाता हूँ।
गोविंद अपने बेटे की बात मान लेता है और अपना व्यापार कबीर को देकर खुद एक नया व्यापार शुरू करने की सोचता है। लेकिन उसे शुरुआत कैसे करनी चाहिए कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तब गोविंद की पत्नी ललिता उसे एक बहुत अच्छी बात कहती है। इतने परेशान क्यों हो रहे हो? आपने सिर्फ दुकान छोड़ी है, अपनी कला नहीं। आप किसी भी खाने की चीज को एक मिठाई में बदल सकते हो।
तुम सही कह रही हो ललिता, मैं किसी भी खाने की चीज को मिठाई में बदल सकता हूँ, लेकिन मैं अपना काम बहुत ही साधारण तरीके से शुरू करना चाहता हूँ।
ऐसे कहकर सोचते हुए गोविंद को एक ख्याल आता है। वो अपने आंगन में लगे हुए नारियल के पेड़ से कुछ नारियल तोड़कर घर में जो सामान है उसी से नारियल की बर्फी बनाकर बेचता है। स्वाद अच्छा होने की वजह से लोग सड़क के किनारे पर एक छोटी सी टोकरी में बिक रही नारियल की बर्फी भी बड़े शौक से खरीद कर खाते हैं। ऐसे गोविंद का व्यापार अच्छी रफ्तार पकड़ लेता है। यहाँ पर गोविंद का बेटा कबीर दुकान में जो मिठाइयाँ है वही कम ज्यादा दाम में बेचते हुए दुकान का नाम खराब कर देता है। जो पैसे कमाए थे उन्हें उड़ा देता है। ऐसे कबीर अपने अच्छे खासे व्यापार को बर्बाद कर देता है।
तो बताओ चुनौती देने वाली नौजवान, कैसा चल रहा है तुम्हारा व्यापार? मेरा तो बहुत बढ़िया चल रहा है। मुझे माफ कर दो पिताजी, मैं हार मानता हूँ। आपने सिर्फ घर के सामान को इस्तेमाल करके व्यापार शुरू किया, मैंने अच्छे व्यापार को बर्बाद कर दिया।
ऐसे कहते हुए कबीर अपने दोस्तों के चक्कर छोड़कर पिता के साथ व्यापार करना सीखता है। वो देखकर ललिता और गोविंद दोनों भी बहुत खुश होते हैं। हमें आंगन में और नारियल के पेड़ लगा लेने चाहिए। मुझे नारियल की बर्फी बहुत पसंद आई है। आप नारियल बर्फी का व्यापार करो या ना करो, मेरे लिए हर रोज थोड़ी बर्फी बना दिया करो। गोविंद मुस्कुराते हुए अपनी पत्नी की बात मान लेता है और खुश रहता है।